कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका न्यूत कर साइस यूडूब चैनल पर आज के इस वीडियो में विश्च भूगोल के महात्वपू टॉपिक को हम कवर करने वाले हैं जिसके अंतरगत आज हम देखेंगे सुनामी के बारे में हम देखेंगे सुनामी कैसे आती है उसक है कि यह इतना विनासकारी कैसे हो जाती है कि और सुनामी सब्द तो स्आपानी सब्द है बना है एक है सु और दूसरा का मतलब है हारबर मतलब बंदर गहां और का मतलब होता है तरंग मतलब ऐसी तरंग के जो हारवर मतलब 30 रथी छित्रों को प्रभावित करती हूं उनको हम सुनामी कहते हैं लेकिन आखिर हारवर सब्द क्यूं यहां पर यूच किया गया हारवर हम लोग पढ़ते हैं परल हारवर यह और भी बंदरगाह नाम से जाना बहुत ज्यादा बने हुएय है तो ऐसी घब पहले उठी तो क्या करती थी नाम क नाम रख दिया गया सुनामी तो ऐसी दिए गए अब कि आइसी तरंखे ज्टर आए जो प्रभावित किस को करती रहा है तहुत नाम कि सुनामі लग दिया गया तो लेकिन ये तो बात हो गई लेकिन वास्तों में बात करें सुनामी आकिर होती क्या है तो सुनामी दरसले सागरी तरंगे हैं सुनामी क्या है एक सागरी तरंगे हैं जिनकी उत्पति भुकम से जुआला मुखी से और किसी हिमखंड के समंदर में गिरने से औ इसे उलकापिंड से भी हो सकती है तो आखिर सुनामी उत्पन कैसे होती है उसको हम आये समझने की कोशिस करते हैं सबसे पहले हम सुनामी को मैं बता दूं कि इसके कारणों पर हम चर्चा करेंगे सुनामी आती कैसे है तो सुनामी के दो कारण होते हैं एक प्राकरतिक दूसरा पिंड अगर जो कोई भूकंप किसी भी समुद्री छेत्र में आता है तो समुद्री छेत्र में आया हुए भूकंप से क्या होता है कि जब भूकंप आता है तो समंदर का जो पानी होता है वो उपर के उठ जाता है जब उपर के उठता है तो अपने उसी अवस्था को प्राप जबाना शुरू हो जाती है यह कुंस सी सुनागे jsौतु होता है कि जैसे आप कोई पानी पेसे से चारूंद तरफ यही गुलाकार, जो तरूंग होती हैं व कही सी ना सुना सुरू हो जाती है महाँसागरों में वैसे तो इनकी में बात करूं तो तटवर्ती छहत्रों में तो यो परभावण कहतें लेकिन जब महाँसागर देखेंगे तो इनका कोई प्रभाव में देखने को नहीं मिलता है लेकिन जैसे जैसे लहरे तटके पास चलती चली जाती हैं बहुत तेजी से ऊपर उठती हैं कैसे उठती में आगे भी इस चितर के माध्यम से आपको बताने की कोसिस करूँगा जैसे वो ऊपर उठती हैं काफी यदा छेतर को प्रभावित कर देती हैं तो एक सबसे जादा जो सुनामी आती हैं भूकम्ब की वज़े से ही आती हैं दूसरा कार्ण है जवालामुकी अगर जो किसी महासागरी छेतर में जवालामुकी आ जाता है तो उससे क्या होता है वहाँ पर जब भी जवालामुकी फटता है तो आज पास जारी कर दिया जाते हैं अभी हाली में कुछ दिन पहले इंडोनेसिया में ऐसी कंडिसन में देखने को मिली थी बाकी कि अगर जो बात करें तो भूमत सागर भी इसमें कुछ पीछे नहीं है वहाँ भी क्या कह सकते हैं कि एक मियानी सब्विता थी कि वहाँ पर मिसर की 1490 इसा पूरव की मैं बात खूर तो आप एक सब्विता हुआ करती थी कहते हैएं कि वहाँ पर जो एजियनस आगर है वहाँ पर एक ज्वालामुगी का विस्पोर्ट होता है एक हिमखंड है अगर जो आप किसी उत्तरी दुरूवी या कहें कि आर्टिक सरकल के आस पास के देसों के और रुक करें चाहे आप इक्जांपल पा आप नारवे को ले लिए या एक्जांपल के तो पर आप कनाडा को ले लिजी या फिर आप ले ले लिए ग्रिनलैंड को तो कहने का मतलब यह कि सुनामी के वो च्छेत्र हो सकते हैं वो भी एक कारण है कौन सा हिमखंड दरसल हम जो भी यह चीजे पढ़ रहे हैं उलका पिंड को देख लेते हैं फिर इसमें फुरा सा और डीप गुसने की कोशिस करते हैं और अच्छे समझने कोश करते हैं उलका देखने से तरंगे उठती वैसे उलका पिंड के गिरने से भी उठेंगी और कह सकते हैं कि सुनामी वहां पर आएगी दूसरा मैं बात करूं मैं बात तो मैंने बता दी भूकंप है जौला मुकी है हिमखंड है उलका पिंड है इसमें कोई मानवी हस्तचेप आपको दिख र हैं जैसे मान लीजे मैंने बताया हिमखंड हिमखंड जसल सीधी बात है कि अगर जो आप किसी हिमखंड वाले कह सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग समस्या जो आज कल के दौर में बढ़ती चली जा रही है इसमें मानवी हस्तचेप जिम्मेदार हैं तो यह चीज़ आप समझ जब कोई हिमखंड उसमें टूटके गिरेगा तो वो कहीं न कहीं ग्लेसियर के पिघलना हम कह सकते हैं कि कुछ न कुछ न कुछ ने पार्टीशन मनुस्यका रहता है दूसरा एक इसमें कारड और भी हो सकता है जिसको हम बोल सकते हैं भू इस खलन है लैंड स्लाइड यह व जिसमें मनुस्यका भी योगदान ठूस ठूस कर भरा हुआ है कैसे योगदान है आए उसको समस्ते हैं दरसल तटी छेत्रों में आज जैसे आप जानने हैं वरतमान में एक भारत देश के अलावा भी भारत में तो खरही समस्या बरतीवी जनसंक्या एक बहुत बड़ी समस् अधनी की वबात चिए घंगलों की वहां फरेए बस्तिया बना रहा है जब जहांते और कम च succ erkennen की लिए और आइस में जरूवी साधन क्या हो सकता होती है इसमें उसको रहने कि लिए बात में अब एक मानवी जीवन, एक कुसल जीवन जीने के लिए लोग क्या करेंगे जंगलों में तो रहना पसंद नहीं करेंगे, वो क्या करेंगे जंगलों को काट के अपनी बस्तिया बना लेंगे, तो जब जंगलों को उन्होंने काट दिया अपनी बस्तिया बना ली तो उनको दि लेंड स्लाइट को बढ़ावा देती हैं तो लेंड स्लाइट इसी की वेसे आती है तो पेड़ों को काटना और दूसरा एक कह सकते हैं कि अधिक करण के जमाने में आप देख रहे हैं बड़ी-बड़ी इंडेस्ट्री आप तटवर्ती छेतर में भी लगाई जाते हैं चैतर यह कोई भूखज है यहां से जब मान दूसरा पर कोई पेड़ों को काट दिया गया जब पेड़ कर दिये गयां तो मिट्टी यहां की धिली होगी पूरी की पूरी मिट्टी क्या हुगी खिसक के नीचे गिर जाएगी तो क्या होगी वो लैंड शलैट को बढ़ावा देखिए माली यहां पर फोड़ी दूर पर चोटा सा दूइब भी था यहां से लहरे उठेंगे इस दूइब को पूरी तरीके से खतम कर देंगी जो जजीवन था पूरी तरीके से अस्त वेस्त हो जाएगा तो कहने का मतलब यह था यह तो थे सब जितने जो मानुवी मुखे रूप से काड़े ब्लहले के जी जाती है कि पर अब कर दर्चति कि आस पास के च runners-नामी दर्जास यह सकते हैं कि स्वाभा के लिए जिम्हेंदार है मानुवी में कि ौश्वान के इसके परभाव कि हम समझेंगे कि प्रभाव आखे जब को उस्वां का आती है तो सुनावी आने के बाद किसे अगर परभां को समझना तो आपको जापान को रुक करना पड़ेगा जापान को रुक करेंगे तो थोड़ा सा आसानी हो जाएगी समझने में होता क्या है भू आकरती परिवर्तन हो जाते हैं जैसे आप जब दिसंबर 2004 में जब सुनामी आई थी इंडोनेसिया में सुमात्रादीब के पास में आप द लिके से नस्ट हो गया था तो कहने का मतलब यह कि उसमें बहुत से दृप झत्स हैं फ्री तरीके से बहुत हैं यह जब खारा पानी परत्वी मरलब की, भोखंड के अंदर प्रवेस करता है तो आस पास की मिरदा को क्या कर देता, पुरी तरीके से खारा कर देता तो को यहांपर क्रसिगीों के भूम हूँ बिलकून के ब्राबर हो जाती उसकी मिट्य कीुटवद्त्ता कुटी तरीके से छिनडबिन नसीभ हो जाती हो जाती है उपजाओ मिट्टी का हरास होता है कि अगर ढहरें फिर 5 पति नक्तान तो नहीं होता है कि मैंगरों को हम मानते हैं कि ये समंदर के विस्तार को रोकने का काम करते हैं लेकिन ये भी सुनामी के आने की विए से ये भी बहुत ही बाउने नजर आते हैं जब सुनामी आती तो मैंगरों वगरा पूरी वनस्पतियों को पहा के लेके चले जाती हैं तो इससे क्या होता है कि तटी वनस्पतियों को उन में आसरे जो होता है वो पूरी तरीके से प्रभावित हो जाता है और हम एक कारण़ में हम ले सकते हैं कि नदी के डेल्टा में परिबरतन हो जाता है जब सुनामी आती तो नदीों के जो डेल्टा है उस छेतर में अगर जो नदी बह रही है तो पूरी तरीके से कि यह मिः facing प्रभावित हो जाता है इंधिन कि सबसे पहले आप यह समझी है कि इसको मान लेते हैं यह B है यह A है सौरी इसको A मानते हैं जानते हैं कि जैसल पृत्वी के नीचे प्लेटे इस्तित हैं मैंने बताया था कि टेट्रॉनिक प्लेट में कि नीचे क्या है पृत्वी के नीचे प्लेटे इस्तित हो तो प्लेटे एक दूसरे से खिसकती हैं दूर पक्रम की नबस सब्सक्राइब करोंगे यह जो है, उससे निमताम दूरी कह सकते हैं, और इस पुरती कहलाता है, अधिकेंदर एपी सेंटर जो होता है जैसे मान लीजे दो प्लेटे टकराई ये दो प्लेटे आपस में टकरा रही है तो ये कहीं टकराई होंगी तो ये क्या है इसका एपी सेंटर है मतलब कि अधिकेंदर है आधिकेंदर जैसे टकराती है तो टकराने के बाद में यहां के जो पानी होता है वो उपर के और उठता है देखें मैंने लहरों के रूप इसको बनाया तरंगे हैं यह तरंगे क्या करेंगी पानी को उपर के और उठा देंगी जब पानी उपर के और उठेगा तो सिधी बात है कि एक कंडिशन के बाद ये पानी फिर नीचे के और आने की कोशिस करेगा पानी जब अपनी पुना इस्थिती को प्राप्त करने की कोशिस करेगा तब नीचे की और आएगा तरंगे खतम हो गई, मान ये मैंने तरंगों खतम कर दिया, पानी नीचे की और आएगा, तो नीचे की और आएगा तो तरंगे कुछ इस तरीके से चलना शुरू हो जाएंगी, तरंगे ये पानी की तरंगे फिर वो पूरे, फिर कंडिसन कुछ इस तरह बनेगी, वही तरंग पास के छितने फैलना सुरू कर देंगे इनकी रफ़तार बहुत तेज होती है जब यह तटवर्ती छेत्रों में पहुंचती है तो तटवर्ती वैसे तो समुद्र की गहराई में इनका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता है कि आपको नहीं लेगा कि कि सुनामी आरे वाली है लेकिन दरसल बैग्यानी क्या करते हैं प्रत्वी मलब की जो रियक्टर स्केल पर जो मापतें भूकम वगयरा कितने तीवर्ता का आया है उसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि कि भूकम सुनामी आएगी कि नहीं आएगी तो जैसे यह मान लिए तीसरे फीगर के जरिय है उस दूर तक फैलती चली जाएंगी वैसे यह मान लिजा सांथ पानी था सांथ पानी में नहीं दिखेंगी लेकिन जैसे टत्वरती छेतरण पहुंचेंगी जैसे हम जानते होंगे कि यब कुई तटवर्ती छेतों में पहुंचती अर्था पानी की रुकावट में बाधा उत्पन न करते ही, मतलब कि ये तट जो है ये स्कोर स्लोप देता है, पानी को रोकने की कोसिस करेगा, लेकिन पानी की रफ़तार इतनी तेज होती है कि जब रोकने की कोसिस करते हैं तो ये उठना सुरू हो जाता है आप असी की स्पीट से गाड़ी चलाएए गाड़ी चलाता चलाता एक दम से ब्रेक लगा दीजे तो पिछला पया उपर कि रूड़ जाएगा बिलुकुल इसी तरीके करता है तो यह पानी ऊपर के उठता अर्थात समुद्र समुद्र की गहराई के पेच्छा चिछले पानी में जो सुनामी की लहरें वह ज्यादा ऊपर उठती है तो जैसे यह ज्यादा ऊपर उठेंगी तो यह जैसे इनकी उंचाईज है वह 30-30 मीटर तक पहुँझ आती है ज प्रकति की प्रकति के कुछ नियम है उनको हमें भूलना नहीं चाहिए जो भी प्रकति अपने आपको संतुलित करती है भारत भी आखिर या कहें वैसु की इस तरवे भी इसको ले करके कुछ काम किये गए हैं एक पैसिफिक सुनामी वार्निंग सिस्टम आप एक स्थापित किया गया था 1949 में होनुलूलू में होनुलूलू दरसल यूएसे के पचा परदस जन्धन की हानी हुई थी इस वज़े से क्या किया गया है यहां पे एक सेंटर इस्थापित किया गया है जो पैसिफिक छेतर के आसपास के एरिया में आने वाली सुनामी का पूर्व रूप से आंकलन कर लेते हैं आंकलन के बाद में क्या किया जाता है आप जानते सुनामी तो आनी तय है तो आज पास छेतर पूरे इलाके खाली करा लिए जाते हैं आप देख रहे होंगे कुछ टाइम पहले आप इंडोनेसिया में देखे होंगे लेकिन बहुत से ऐसे देश हैं जो समय रहते हैं उनको अपनी जबों को खाली नहीं कर पाते हैं या कहें कि तो वह जंधन की हानी को अच्छे तरीके मलब कह सकते हैं बहुत ही बड़े इस तरफे वहां पर जंधन की हानी में देखने को मिलती है जाकि आप सुनामी का प्रकोप आप कहें तो इंडोनेसिया भी इसका अच्छा सा प्रेडाम हम कह सकते हैं तो फिलाल आज के इस वीडि बहुत ज्यादा बढ़ नहीं रहें आप क्योंकि लेकिन इस चैनल पर आपको देखें कि कंटेंट आपको बहुत ज्यादा मिलेगा आपको कोई भी आप यूटूब पर पूरा सर्च महा लिजे वर्ट जोगर्फी के ओपर इंडियन जोगर्फी के ओपर या और भी अनस लिए देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद आ